आजाद हिंदुस्तान लाइव सच के साथ से जनता कोलनी तक की सड़क में बदलाव कर दिया जसका खुलासा सुमवार को इस्थानिय रस्थाउस में विधायक साथु ने नगर व्यापारियों के प्रसिति में अधिकारियों से बात की रेस्ट हाउस पर विधायक सूश्री डॉक्टर विजय लक्ष्मी साथो नगर व्यापारी संग के पताधिकारियों ने MPRDC के अधिकारी राकेश जैन वर्षा अवस्सी से बात की विधायक ने विभागी अधिकारियों से नगर के सीसी सलक को जल्द बराने के लिए कहा वहीं व्यापारी संग की और से लोकेंदर छाजेड ने नगर में पूर्व से बनी सीसी सलक पर डामर करने बायपास को सीसी सलक करने की मांग की पर दोनों ही मांग पर अधिकारियों ने भोपाल वरिष्ट अधिकारियों से बात करने की बात कही। करीब एक घंटे चली बैठक में कोई निश्कर्ष नहीं निकला। विधायकी उपसिति में व्यापारी संग अधिकारियों को 51-200 वहीं विधायक साधो और व्यापारी संग ने अधिकारियों से नगर की सलक समस्या को साथ दिन में हल करनी की चेतावनी दी। या थो कतरगाओं बलवाला सलक का कारी 2017 से शुरू हुआ था पर सलक ठेकेदार विभागी अधिकारियों की अंदेखी के कारण साले चार सालों बाद भी सलक का कारी आज तक पूर्ण नहीं हो पाया जिसके कारण सलक निर्मान के दुरान अने को दुरगटनाए भी हुई विभागी अधिकारियों ने उक्त सलक निर्मान के लिए नियुक्त किये गए कंसल्टेंसी अधिकारियों के साथ सलक निर्मान में अनेक जगों पर बदलाव किये गए जुस पर बिना चार्चे देखे विभागी अधिकारियों ने प्री सहमती दी जिसके कारण नगर की 2-3 क पाकेश कानून को आजम सैयद सलक नहीं बनी तो करेंगे जनांदुलन बैठक में उपसित अधिकारियों से व्यापारी संग ने दो टुक कहा अगर साथ दिन में विभाक्यों से जवाब नहीं आता नगरवासी जनांदुलन करने के लिए बात रहेंगे वहीं विधायक साधो करोड़ों रुपे की लागत से बनाई जा रही सीसी सलक का निर्मान कारिया अंदिम चरण पर है घटिया निर्मान के कारण सलक अनेक जगों से उख़डने लगी जिसकी शिकायत भी बैठक में अधिकारियों से की गई पर अधिकारियों ने चुपी साथ दी जिससे सपष् सलक का कारिय गुणबत्ता पूर्ण नहीं है करही से रुपेश डाकोलिया के रिपो